So hey guys, this is Sandeep here and you are watching Chromatech YouTube channel. तो यहाँ पे Corvus 9 का अपडेट Redmi के Note 7 Pro डिवाइस के लिए भी अवेलेबल हो चुका है और मैं इसको ऑलरेडी आई थिंक दो दिन से यूज़ कर रहा हूँ। तो कुछ आपके साथ यहाँ पे एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ इस रोम के रिलेटेड, क्या परफॉर्मेंस अच्छी है या बुरी है ओल्ड अपडेट से, और यहाँ पे गेमिंग वगैरह कैसी है, तो सब कुछ इस वीडियो के अंदर मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर से वॉच करते रहना और चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब भी यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इंस्टॉल कर रखी है Corvus 9 का अपडेट है जो Redmi के Note 7 Pro डिवाइस के अंदर। सो, जिसके अंदर है जो कुछ काफ़ी सारे जो है चेंजेस किए गए हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं बग्स की। जी हाँ, तो हम यहाँ पे आज बात करेंगे सबसे पहले बग्स की, तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप इंस्टॉल करते हो फर्स्ट टाइम इस रोम को, तो आप यहाँ पे फिंगरप्रिंट या कोई भी आप प्राइवेसी के रिलेटेड, सिक्योरिटी के रिलेटेड अपना जो है फिंगरप्रिंट वगैरह, फेस अनलॉक या जो पासवर्ड कोई भी सेट नहीं कर सकते, आपको उसके अंदर एरर आएगी। वो कर्नल का प्रॉब्लम है। तो आपको यहाँ पे नीचे एक कर्नल का मैं लिंक दे देता हूँ, उसको आपको फ्लैश कर देना है डायरेक्टली जाके रिकवरी के अंदर। सो उसके बाद आप यहाँ पे अपना जो फिंगरप्रिंट वगैरह, पासवर्ड वगैरह लगा सकते हो, अदरवाइज आपका ये वर्क नहीं करेगा। तो आप जो है अबाउट फोन का सेक्शन यहाँ पे देख सकते हो, एंड्रॉयड वर्जन 10 मिलता है और Corvus वर्जन 9.0 हो चुका है। एंड गेम इसका बिल्ड का नेम है और ऑफिशियल अपडेट वगैरह आपको देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी लेवल आपको जो है मिलता है सितंबर का, एंड कर्नल है वो आपको मास्टर प्लस का देखने को मिलता है। तो ये आई थिंक न्यू कर्नल मिलता है from developer of this ROM. तो इसी कर्नल का आपको मैं फिर से लिंक देता हूँ, इसको आपको फ्लैश करना पड़ेगा अगर आप फर्स्ट टाइम इसको जो है क्लीन फ्लैश कर रहे हो, अदरवाइज आप यहाँ पे पासवर्ड वगैरह सेट नहीं कर सकते। सो फर्स्ट बग मैंने आपको बता दिया। सेकंड बग मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो जैसे ही आप इसके अंदर क्लिक करोगे तो ये आपका वर्क नहीं करता और ये source side I think bug है और ये Redmi के Note 5 Pro डिवाइस के अंदर भी बग देखने को मिला था। तो आपको यहाँ पे बिल्कुल नीचे इसके क्लिक करना पड़ेगा अगर आपको इन सबको जो है इनेबल करना है या आपको टॉगल ऐड करने हैं और एक्स्ट्रा, तो आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, फिर ये आपका ओपन होगा। आप यहाँ पे देख सकते हो, अदरवाइज आपका ये ओपन नहीं होगा। तो ये है हमारा सेकंड बग। थर्ड बग की बात करते हैं तो जो आपका ये टॉगल है, स्टेटस बार है, इसके अंदर भी आपका जो है टच का इशू देखने को मिलेगा आपको। सो आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं इसको जो है जल्दी जल्दी से स्क्रॉल करने की कोशिश कर रहा हूँ। समटाइम्स आपका ये जो है यहाँ पे स्टक हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस टाइप से ये वर्क करेगा। सो यहाँ पे समटाइम्स आपका ये वर्क नहीं करेगा, आप अगर आप इसको जो है टेस्ट करना चाहते हो तो इस टाइप से आपको ये देखने को मिलेगा बग थर्ड नंबर।
तो उसके बाद है जो बग मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, अगर हम चले यहाँ पे थीम्स के अंदर, तो थीम्स के अंदर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, आपको मैं चेक करवा देता हूँ क्यू एस स्टाइल स्टाइल। तो यहाँ पे ऑक्सीजन मैंने सेट किया, बट जो ऊपर आप देख सकते हो ये ऑक्सीजन का नहीं है, ये यहाँ पे कॉस्मोस का है। तो ये यहाँ पे इंटरचेंज हो चुका है। जैसे मैं कॉस्मोस का करता हूँ तो यहाँ पे आ जाता है ऑक्सीजन ओएस का। सो इस टाइप से यहाँ पे कुछ बग आपको देखने को मिल जाते हैं इस टाइप से। तो यहाँ पे इतने ही बग्स मुझे मैंने यहाँ पे फाइंड किए। नेक्स्ट यहाँ पे एक और जो मेजर इशू मुझे लगा इस रोम के ऊपर, जो ये इसका इनबिल्ट कर्नल है उसके ऊपर जो है ये N two two benchmark run नहीं करता अच्छे से, तो उसका भी यहाँ पे इशू है। मैंने सिक्स टू सेवन टाइम्स इसको रन किया है तब जाके ये जो है टेस्ट दिखाता है। तो मैं आपको इसके साथ है जो अज्यूर कर्नल के साथ इसकी परफॉर्मेंस चेक करवा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको जो डिफ़ॉल्ट कर्नल के साथ इसकी परफॉर्मेंस मिलती है वो वन लाख एट्टी थाउजेंड से अबव का स्कोर मिलता है। और मैंने यहाँ पे एक्सपेक्ट किया था कि यहाँ पे टू लाख प्लस का स्कोर देखने को मिल सकता है, बट यहाँ पे वन लाख एट्टी थाउजेंड प्लस आपको स्कोर मिलता है इस डिफ़ॉल्ट कर्नल के ऊपर। और अगर यहाँ पे बात करें अज्यूर कर्नल की तो वो आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये मैंने जो एन टू टू रन किया है ये अज्यूर कर्नल के साथ है, तो यहाँ पे आप परफॉर्मेंस देख सकते हो। जीपीयू स्कोर आपको जीरो देखने को मिलता है। एंड एक और कर्नल मैंने यहाँ पे टेस्ट किया वो था राइजन का, तो उसके ऊपर भी जीपीयू स्कोर जो है कम था और one lakh twenty thousand plus से आई थिंक ये स्कोर मैं मुझे देखने को मिला था राइजन कर्नल के ऊपर। और इस टाइप से ये इशू इस रोम के अंदर मुझे फेस करना पड़ा है। सो परफॉर्मेंस इस बार है जो इस रोम की थोड़ी सी डाउन हो चुकी है।
अगर
कुछ और फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे जो है सब कुछ आपको डिफॉल्ट मिलेगा। अब जो लॉन्चर है वो काफ़ी स्मूथ हो चुका है। रैम मैनेजमेंट के अंदर आपको कोई भी लिटरली कोई भी इशू नहीं आने वाला। काफ़ी अच्छे से जो है रैम मैनेजमेंट आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। एंड कोई भी आपको इसके अंदर लैग वगैरह यूआई के अंदर नहीं मिलेगा। जो लॉन्चर है वो काफ़ी स्मूथ हो चुका है। सो इस टाइप से आपको यहाँ पे रैम मैनेजमेंट का भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाता है। सो इन सब के अंदर इशू नहीं आने वाला। तो यहाँ पे कुछ और फीचर की बात करते हैं तो डिफॉल्ट कैमरा आपको नहीं मिलेगा, इसके अंदर कोई भी आपको कैमरा नहीं देखने को मिलता। बट जी कैम सेवन पॉइंट फोर काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, फोर के थर्टी एफ पी एस तक रिकॉर्ड कर सकते हो वीडियोस को। And A N X camera working है, बट इसके अंदर ए एन एक्स कैमरा आपका वीडियो मोड डेड रहता है। मैंने यहाँ पे इंस्टॉल किया था बट है जो वीडियो मोड यहाँ पे वर्क नहीं करता। एंड इमेज स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन ही यहाँ पे इनेबल नहीं होने देता, उससे पहले एरर आ जाता है। सो इस टाइप से ये कुछ एरर देखने को मिलती है। बाकी आपके एन एक्स कैमरा के अंदर सब कुछ यहाँ पे वर्किंग है। एंड ये जो अपडेट है वो इस टाइप से आपको कुछ देखने को मिल जाता है। और कुछ और फीचर की बात करें तो यहाँ पे अगर मैं इस रोम को रूट करता हूँ तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। इस बार है जो आपका सी टी एस प्रोफाइल वगैरह वो तो काफ़ी अच्छे से पास रहता है। एंड जो बेसिक इंटेग्रिटी वगैरह दोनों पास रहती है। डिवाइस आपका वो भी यहाँ पे सर्टिफाइड रहता है, उसके अंदर भी कोई इशू नहीं आता। और जो आपका मैं और एक फीचर बताता हूँ, जो डीआरएम इन्फो है उसके अंदर आपको एल वन का सपोर्ट आपका प्रेजेंट ही यहाँ पे रहता है। सो इन बैंकिंग ऐप से रिलेटेड आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। सो इस टाइप से आपको ये कुछ रोम देखने को मिल गाइस यहाँ पे मैंने अज्यूर कर्नल के साथ है जो थोड़ा पबजी भी खेल के देखा, तो पबजी के अंदर कोई भी इशू नहीं है, पबजी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है एंड मुझे यहाँ पे कोई भी ऐसा इशू नहीं फेस करना पड़ा। कहीं भी आपको सेम परफॉर्मेंस देखने को मिलती है और काफ़ी अच्छी आप पबजी वगैरह खेल सकते हो। सो इस टाइप से ये अपडेट आपको देखने को मिलता है। सो जो मैंने यहाँ पे बग्स बताए थे, अगर आपका कोई इशू नहीं है, उनमें से मेजर इशू नहीं है, तो आप डेफिनेटली इसको ट्राई कर सकते हो। एंड इस वीडियो के बाद आपको एंड्रॉयड 11 का अपडेट यहाँ पे वीडियो देखने को मिलेगी एंड उसके लिए आप यहाँ पे वेट कर सकते हो। रेडमी के नोट 7 प्रो डिवाइस के लिए एंड्रॉयड 11 का अपडेट आ चुका है हॉटस्पॉट फिक्स के साथ। यही था इस वीडियो के लिए। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी एंड आपके I think जो है डाउट्स वगैरह क्लियर हो चुके होंगे। और बाकी फीचर तो आपको सेम मिलते हैं जैसा मैंने आपको पहले वाले वीडियो के अंदर बताया था। तो मैं मिलता हूँ आपसे एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।